क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स यानी कि जिस तरीके से राजनीति में अपराधीकरण होता आया है, उस पर अब अंकुश लगाने के लिए एक बड़ा हथौड़ा सुप्रीम कोर्ट ने आज एक बार फिर से मारा है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने तमाम राजनीतिक दलों को इस बार चेतावनी दी है कि ऐसे सभी उम्मीदवारों के जिनके दागी या फिर जिनके आपराधिक रिकॉर्ड हैं, उनके उस रिकॉर्ड को आपको वेबसाइट पर अपने अपलोड करना ही होगा। आपको बताएँ कि साल 2018 में सुप्रीम कोर्ट का एक ऐसा ही निर्देश था कि सभी उम्मीदवार मीडिया के माध्यम से, अखबारों और टीवी चैनल के माध्यम से अपनी टिकट मिलने के बाद में अपने आपराधिक रिकॉर्ड को सार्वजनिक करें, मगर वैसा हुआ नहीं। और एक बार फिर से सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका गई थी, उसी याचिका के बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट ने यह सख्त टिप्पणी करते हुए तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को निर्देश जारी किया। आइए एक निगाह डालते हैं कि दागी उम्मीदवारों को लेकर के या ऐसे लोगों को जिनको टिकट दिया जाता है कितने हैं। साल 2019 की अगर बात करें तो 43 फीसद दागी सांसद थे और गंभीर मामले जिन पर उनतीस फीसदी ऐसे लोग थे। 2014 में अगर देखें तो चौंतीस फीसदी दागी और 21 फीसदी गंभीर मामले, 2009 में 30 फीसदी दागी, 14 फीसदी गंभीर मामले। इसी तरीके से 2004 की अगर बात करें तो फिर उसमें कुछ इसी किस्म का आंकड़ा था जिसमें के कहा यह जा रहा है, जो आंकड़े हैं कि 24 फीसद दागी और 12 फीसद गंभीर मामले। मगर इन मामलों में सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी और फैसले के बाद में 2018 के जजमेंट के बाद आखिर उसका पालन क्यों नहीं हो पाया, क्यों फिर से सुप्रीम कोर्ट को इस पर एक सख्त निर्देश जारी करना पड़ा? हमारे सहयोगी राकेश हमारे साथ में जुड़ रहे हैं। राकेश, जिस तरीके से इसको हमने देखा है, 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश दिया मगर न पार्टियों ने पालन किया ना ही उम्मीदवारों ने पालन किया, फिर से सुप्रीम कोर्ट को सख्ती बरतनी पड़ रही है।
देखिए, अब ये जो जस्टिस नरीमन ने ये आदेश दिया है, उस उससे एक लगता है कि अब कुछ शायद चीज़ें मतलब निक, सामने निकल कर आएंगी कि जो ये क्रिमिनल जिनका रिकॉर्ड है वो लोग बाहर होंगे।
बातें तो बड़ी बड़ी होती हैं कि राजनीति में अपराधीकरण जिस तरीके से हुआ, जिम्मेदार तो वही पार्टियां हैं, ऐसे लोगों को टिकट देती हैं।
हाँ, देखिए, टिकट तो उन्हीं को देते हैं क्योंकि मसल्स पावर, मनी पावर उन्हीं के पास होती है, कॉमन आदमी तो सामने आ ही नहीं पाता। तो अब इस जस, इस जो जो कोर्ट का जो आदेश आया है उसके बाद लगता है कि शायद पॉलिटिक्स में नए लोग, नई जनरेशन के लोग आएंगे और अच्छे लोग आएंगे।
चलिए चलिए ठीक है राकेश, शुक्रिया।